रूस पर आतंकी हमले में आतंक्यों ने दो चर्च, एक यहूदी मंदिर और एक पुलिस स्टेशन को अपना निशाना बनाया। आतंक्यों का या खूनी खेल देकर हर कोई दहशत में है। चर्च में गुसकर आतंक्यों ने पादरी का गला काड़ दिया। इस हमले में 15 से जादा पुलिस कर्मियों के हत्या कर दी गई है। काले कपड़े पहने हत्यार बंद लोग पुलिस वाहन और सड़कों पर घूम रहे लोगों पर गूलिया चलाते हुए दिखाई दिये। सोशल मीडिया पर इस आतंक का वीडियो काफी तेजी से वारल हो रहा है। बहुत लोगों के घायल होने की भी खबर है। हलांकि ये मृत्तकों और घायलों की संख्या के बारे में आदेकार एक जानकारी सामने नहीं आई है। लेकिन रश्यन पुलिस ने साथ आतंक वादियों को भी ठेर कर दिया है। इससे पहले तीनों इलाकों में तबाही का मंसर देखने को मिला। सड़क पर लोगों को पुलिस वालों की खून से सनी लाशे बिखरी थी। आतंके हमले के वीडियों सामने भी आ रहे हैं। चर्च धू धू का जला। वहीं लोग इदर उदर भागते हुई दिखाई दिये। आतंके उसे मुटबेड अभी जारी है। रिपोर्ट के अनुसार दक्षण में वशेराज दागेस्तान के डबेट शहर में आतंके हमला हुआ है। पूच्छा संभालिया है, हालाएं कि अभी किसी आतंकी संगठन ने आतंके हमली के जिम्मेदारी नहीं लिए। लेकिन हमलावर आईस आईस या नाटो के हो सकते हैं, फिलहाल जांच चल रही है।